का अदृश्य दानव द मिस्टीरियस वॉइड. जब मैं अंतरिक्ष कहता हूँ, तब आपके दिमाग में क्या आता है? आपके दिमाग में ऐसी पिक्चर आती होगी जिसमें ग्रह, तारे, ये सब भरे हुए होते हैं। ये सब तो ठीक है, पर हमारे इस ब्रह्मांड में एक ऐसी जगह है जहाँ पर कुछ नहीं है और इसे द मिस्टीरियस वॉइड कहते हैं। 1.8 बिलियन प्रकाश वर्ष में फैला ये स्पेस का एक ऐसा जगह है जहाँ आपको कुछ नहीं दिखेगा और न ही इसके अंदर कुछ है। इस तारे और ग्रहों से भरे इस ब्रह्मांड में ये वॉइड यानी ये खाली जगह आखिर संभव कैसे है? स्पेस में इतनी बड़ी खाली जगह होना तो साइंटिफिकली इम्पॉसिबल है। ये साइंटिस्ट्स आज तक नहीं समझ सके। साइंटिस्ट के हिसाब से इस एरिया में करीब दस हजार गैलेक्सीज होने चाहिए, पर सब कुछ मिसिंग है। बहुत सारे थ्योरीज निकाले गए, पर कोई भी इसे सही से समझाने में कामयाब नहीं रहा है। कुछ साइंटिस्ट ये कहते हैं कि हो सकता है कि इस जगह पर एक बहुत बड़ा तारा ब्लास्ट हुआ था जिसे सुपरनोवा कहते हैं, और वो ब्लास्ट इतना तगड़ा था कि उसने आसपास के सारे ग्रहों और तारों को अपने पोजीशन से हटा दिया। पर इस थ्योरी में प्रॉब्लम ये है कि चाहे कोई तारा कितना भी बड़ा हो और कितना भी जोर से ब्लास्ट हो, कितना जोड़ का भी सुपरनोवा हो, वो कभी भी 1.8 बिलियन लाइट ईयर्स का स्ट्रेच, इतना चौड़ा खाली जगह कभी नहीं बना सकता। तो अंतरिक्ष के बीच में ये खाली वॉइड आखिर बना कैसे? कई वैज्ञानिकों की थ्योरी ये कहती है कि ये किसी एडवांस्ड एलियन सिविलाइजेशन का काम है। वो एक ऐसा डिवाइस बनाए हैं जिसे डाइसन स्फीयर कहते हैं, जो कि एक ऐसा डिवाइस है जो कि पूरे ब्रह्मांड की सारे तारों की एनर्जी को खींचकर किसी और काम में लगा सकता है, और शायद इसी के चलते हमें वहाँ कोई तारा नहीं दिखता। नंबर सिक्स, 1991 वीजी, एक रहस्यमयी उल्का। 6 नवंबर 1991 को अमेरिकन एस्ट्रोनॉमर जेम्स स्कॉटी ने स्पेस वॉच टेलीस्कोप का इस्तेमाल करके एक ऐसी ऑब्जेक्ट को देखा जो कि एक एस्टेरॉयड की तरह थी। और सबसे अजीब बात यह है कि इसकी डायमीटर बस 12 मीटर का ही है। और इसके बारे में ये पता चला कि जिस पाथ में, जिस रास्ते पे धरती सूरज का चक्कर लगाती है, बिल्कुल उसी रास्ते में धरती के साथ साथ ये भी चक्कर लगा रहा है। ये बहुत ही अजीब बात है। इस ऑब्जेक्ट का नाम है 1991 वीजी। बहुत सारे उल्का सूरज का चक्कर लगा रहे हैं, पर ये 1991 वीजी उनमें से सबसे अलग है। ज्यादातर उल्काएं सूरज का चक्कर लगाती है, पर उनका जो पाथ है, जो रूट है, वो थोड़ा इलिप्टिकल होता है, परफेक्टली गोल नहीं होता। पर ये एक परफेक्टली गोल तरह से सूरज का चक्कर लगा रहा है, और वो भी धरती के साथ साथ, जो कि बहुत ही शॉकिंग बात है। बहुत सारे साइंटिस्ट का ये कहना है कि ये एस्टेरॉयड के बदले शायद कोई स्पेसक्राफ्ट यानी इंसानों का बनाया हुआ अंतरिक्ष यान हो सकता है, जो कि धरती के चारों तरफ घूमते घूमते बाहर निकल गया हो। पर इस थ्योरी को बहुत लोगों ने नकार दिया है, क्योंकि हमारे रिकॉर्ड में ऐसा कोई भी लॉन्च किया हुआ स्पेसक्राफ्ट है ही नहीं जो कि धरती को छोड़ के बाहर अंतरिक्ष में चला गया हो। आखिरी और सबसे डरावनी थ्योरी ये है कि ये असल में कोई हाई टेक्नोलॉजिकल ऑब्जेक्ट है जो कि किसी दूर रहने वाली एलियन सभ्यता ने बनाया है, जो कि उन्होंने धरती के पास घूमने के लिए भेजा है ताकि वो हम पर नजर रख सके। हालांकि ये सब तो बस थ्योरीज हैं, पर असल एक्सप्लेनेशन किसी के पास नहीं है। Number five, Voyager स्पेसक्राफ्ट एलियंस के लिए संदेश। वॉयजर नाम का एक स्पेसक्राफ्ट 1977 में लॉन्च हुआ था। वो इस दुनिया के सबसे बड़े मिशंस में से एक है। आप अक्सर सुनते होंगे कि इस अंतरिक्ष यान को उस ग्रह में भेजा गया जांच करने के लिए और ये सब, पर ये वॉयजर स्पेसक्राफ्ट आज तक का सबसे दूर जाने वाला स्पेसक्राफ्ट है। इसने ये फोटो भेजा था जिसमें आप जो ये डॉट देख रहे हो ये है हमारी धरती। वॉयजर स्पेसक्राफ्ट में जो आप ये गोल्डन पार्ट देख रहे हो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इसमें एक्चुअली धरती की फोटोज रखी गई है, धरती के बारे में बहुत सारी जानकारी रखी गई है। और यहाँ तक उस समय के अमेरिका के प्रेसिडेंट ने इस गोल्डन पार्ट में एक लेटर भी रखा है, उसमें धरती के लोकेशन के बारे में जानकारी भी दी गई है, जिसे कोऑर्डिनेट्स कहते हैं। उस गोल्डन डिस्क में बहुत सारे गानों को भी रखा गया है और ये सब इसलिए किया गया है कि अगर हजारों साल बाद भी अगर ये स्पेसक्राफ्ट किसी दूर के सभ्यता को मिली तो वो इस बात को समझ पाएंगे कि दूर कहीं धरती नामक जगह भी एग्जिस्ट करता है जहां इंसान नामक जीव रहते हैं। नंबर फोर, मंगल को मिलेगा रिंग, यानी Mars will get a ring in future. ये भविष्य में होने वाली सबसे बड़ी घटनाओं में से एक होने वाली है। सैटर्न, नेपच्यून और यूरेनस, इन ग्रहों की फोटोज को आप कुछ ऐसा देखते होंगे जिसमें ऐसा रिंग होता है, पर आप तो जानते ही होंगे कि बाकी किसी ग्रह में ऐसे विजिबल रिंग्स नहीं होते। आप तो जानते ही होंगे कि हमारे पड़ोसी मंगल ग्रह पर ऐसी कोई रिंग नहीं है, पर फैक्ट तो ये निकल कर आता है कि मार्स असल में रिंग वाले ग्रहों से जलता है और अपना खुद एक रिंग चाहता है। बहुत सालों बाद ये एक्चुअली में हो सकता है। मंगल ग्रह के दो चांद है, फोबोस और डेमोस। पर ये जो फोबोस है ये मंगल के करीब आता जा रहा है उसके गुरुत्वाकर्षण बल के चलते। आखिर में जाकर वो मंगल ग्रह से टकरा जाएगा और जो उसके टुकड़े होंगे वो मंगल के चारों तरफ घूमने लगेंगे और अल्टीमेटली मंगल को एक रिंग मिल जाएगा। साइंटिस्ट का ये कहना है। नंबर थ्री, सबसे बड़ा रहस्य, ब्लैक होल्स। ब्लैक होल्स के बारे में तो आप भले ही सुने होंगे, पर असल में इसके बारे में पूरी तरह से आज तक कोई नहीं जान सका। ब्लैक होल के अंदर क्या होता है ये एग्जैक्टली कोई नहीं जानता। थ्योरीज तो बहुत है, पर एग्जैक्टली क्या होता है ये किसी को नहीं पता। ब्लैक होल के अंदर हमारी जो लॉ ऑफ फिजिक्स है, भौतिकी के जो नियम है, वो पूरी तरह से फेल हो जाते हैं। कुछ वैज्ञानिक कहते हैं कि उसके अंदर समय रुक जाता है, तो कुछ ये कहते हैं कि ये किसी दूसरे दुनिया का द्वार है। अगर ये समय रुकने वाली बात सही है तो इसका मतलब अगर आपको मैंने किसी ब्लैक होल के अंदर भेज दिया तो आप एक जगह पर स्टिल हो जाओगे, क्योंकि समय रुक चुका है, आप हमेशा के लिए स्टैचू बन जाओगे, मतलब समय है ही नहीं, तो फिर आप हिलोगे कैसे? ये बात सुनने में बहुत अजीब लग रही है, पर ब्लैक होल होता ही है ऐसा, पर ब्लैक होल होता ही है अजीब। नंबर टू, एक दूसरे को निगलते आकाश गंगाएं, यानी गैलेक्सीज ईटिंग वन अनदर। मान लो दो आकाश गंगाएं हैं, यानी गैलेक्सीज हैं, एक बड़ा है और एक छोटा है। तो जब ये किसी कारण से एक दूसरे से टकराते हैं तब जो बड़ा वाला गैलेक्सी है वो इस छोटे वाले को अपने अंदर खींच लेता है अपनी गुरुत्वाकर्षण बल की मदद से, और क्योंकि वो बड़ा वाला इस छोटे वाले को अंदर टान के गायब कर देता है, इसलिए दो गैलेक्सीज मिलकर एक बन जाते हैं। इससे भी ज़्यादा गजब बात को सुनना चाहोगे तो एक्चुअली में हमारी जो गैलेक्सी है, इसका नाम है द मिल्की वे, जिसके अंदर सूरज, धरती ये सब है, हमारी मिल्की वे भी इसी तरह से बनी थी। मिल्की वे तभी बनी थी जब एक बड़े आकाश गंगा ने दूसरे छोटे को खा लिया। उसके बाद बना था हमारा गैलेक्सी मिल्की वे। और एस्ट्रोनॉमर्स ने तो ये भी कहा है कि हमारे मिल्की वे गैलेक्सी को करोड़ों साल बाद एक बड़ा गैलेक्सी, जिसका नाम है एंड्रोमेडा, वो अपने तरफ़ खींच लेगा और दोनों का टक्कर होगा और उसके बाद दोनों मिलकर एक गैलेक्सी बन जाएँगे। हाँ, पर चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये फोर बिलियन ईयर्स यानी 400 करोड़ साल बाद जाके होगा। नंबर वन, घूमते हुए डरावने तारे यानी हाइपर वेलोसिटी स्टार्स। आपने कभी ना कभी आसमान में उस चीज़ को ज़रूर देखा होगा जिसे टूटा हुआ तारा कहते हैं। हालाँकि वो असल में टूटा हुआ तारा नहीं होता, वो एक उल्का यानी एक छोटा सा पत्थर होता है जो अंतरिक्ष में धरती की तरफ़ आ रहा होता है। पर धरती का जो एटमोस्फेयर है यानी धरती के चारों तरफ़ का जो वायुमंडल है, उस जगह वो जल जाता है और तब एक चमकता हुआ चीज़ हमें दिखता है जिसे हम टूटा हुआ तारा कहते हैं, पर असल में वो सिर्फ़ उल्का होता है। पर इससे भी अजीब बात यह है, वैसे घूमते हुए बड़े बड़े तारे असल में होते हैं। साइंटिस्ट को कुछ ऐसे तारों के बारे में पता चला जिन्हें बाइनरी पेयर स्टार्स कहते हैं, मतलब दो तारा का एक सेट जो कि एक दूसरे को चक्कर लगाता है। पर जब ये तारा किसी ब्लैक होल के नज़दीक होता है तब एक बहुत ही डरावनी चीज़ होती है और जनरली ये दो सेट वाले तारे ज़्यादातर ब्लैक होल के करीब ही होते हैं। दोनों में से एक तारे को अगर ब्लैक होल अपने तरफ़ खींच लिया तो लॉस ऑफ़ ग्रेविटी के चलते वो दूसरा तारा बाहर की तरफ़ निकल जाता है और करीब दस हज़ार किलोमीटर प्रति सेकंड के स्पीड से अंतरिक्ष में बिना रुके वो चलता रहता है। इतना बड़ा तारा जब दस हज़ार किलोमीटर प्रति सेकंड की स्पीड से बिना रुके अंतरिक्ष में तैरता है तब वो इस ब्रह्मांड का सबसे डरावना दृश्य होता है। उम्मीद है कि ये स्पेस facts आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा होगा। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट ज़रूर करना। इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना और शेयर भी कर देना। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और इस बेल आइकन को तो भूलना ही मत, उसे ज़रूर दबा देना।